Hello guys, welcome back to my new videos में बात करेंगे हम Nifty 50 के बारे में कि कल संडे के दिन मुहूर्त ट्रेडिंग के दिन क्या स्ट्रेटजी आपकी हो सकती है, आपको कैसे पैसा बन सकता है ऑप्शन बाइंग में, उसके बारे में बात करेंगे। एंड ओवरऑल मार्केट के बारे में बात करेंगे कि कैसे क्या नेक्स्ट वीक आप प्लानिंग कर सकते हो, क्या मार्केट यहाँ से बुलिश होगा या मार्केट एक और डिप दिखाएगा, उसके बारे में बात करेंगे। सो, हमारे मार्केट ने जो क्लोजिंग की बहुत ही शानदार क्लोजिंग की, 19,425 के आसपास आके हमारे मार्केट ने क्लोज किया है। ऑलमोस्ट थर्टी पॉइंट ऊपर क्लोज है। देखो वैसे अगर आप पॉइंट वाइज देखोगे तो आपको बड़ी क्लोजिंग नहीं नजर आएगी, लेकिन अगर आप डाउन साइड से देखोगे तो हमारे मार्केट ने पहले गैप डाउन दिया और नीचे से अच्छा सपोर्ट दिखाते हुए मार्केट ऊपर भी गया। आप लोग को भी मैंने अच्छा पैसा बनवाया था फ्राइडे के दिन। अगर आप नए हो मार्केट में तो अभी रुक जाओ, आपको पता चलेगा कि कैसे आप भी पैसा बना सकते हैं। सो, सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, ये हमारा टेलीग्राम ग्रुप 987 मेंबर्स हैं, इसको ज्वाइन कर लो। अभी अभी मैंने थोड़ी देर पहले ही पिछले तीन दिन के अपने मेंबर्स के प्रॉफिट के स्क्रीनशॉट शेयर किए हैं, यानी कि वेडनेसडे, थर्सडे, फ्राइडे जो भी हमारे मेंबर्स का प्रॉफिट हुआ है वो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। मार्केट हमारा उतना अच्छा भी नहीं था, उसके बावजूद हमारे मेंबर्स ने अच्छा अच्छा फोर्टीन थाउजेंड, ट्वेल्व थाउजेंड अच्छा अच्छा प्रॉफिट बनाया है, आठ हज़ार, दो हज़ार, सात हज़ार, ठीक है। आप भी बना सकते हो, लेकिन उसके लिए पहले आपको टेलीग्राम ज्वाइन करना पड़ेगा एंड then मेरे से कनेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। और अगर आप फ्री में चाहते हैं तो फ्री में आपको टेलीग्राम पर जो भी मिलता है वो सब फ्री है, तो टेलीग्राम तो आपके लिए मस्ट है ज्वाइन करना। कल के दिन मैंने दो ट्रेड दिए थे आप लोग को, एक तो ट्रेड हमारा हंड्रेड पॉइंट से ऊपर था और एक ट्रेड हमारा सिक्सटी सेवेंटी पॉइंट का था। जाके एक बार चेकआउट कर लो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ठीक है। ये तो हो गया। और ये मैं अभी से नहीं, पिछले छः सात मंथ से लगातार ये जो स्क्रीनशॉट का सिलसिला है ये मैं डाल रहा हूँ आप लोगों के लिए, ताकि आप लोग को ट्रस्ट आए कि कोई बंदा है जो आपकी सच में जेन्युइन हेल्प कर रहा है। अब इंपॉर्टेंट है हमारा data, F I D I का डाटा, एंड इंपॉर्टेंट है हमारा ग्लोबल मार्केट का सिनेरियो। ग्लोबल मार्केट बहुत ही शानदार क्लोजिंग दिया है। देखो कल की वीडियो में भी मैंने आप लोगों को क्या बताया था, एक बार यहाँ पर देखो, Nifty 50 ब्रेकआउट सून, यानी कि Nifty 50 का ब्रेकआउट सून हो सकता है एंड निफ्टी बैंक में बड़ा रिवर्सल आ सकता है, ये मैंने कल की वीडियो में बताया था। अब यहाँ पर देखो आप, डाउ जोन्स हमारा एक परसेंट से ऊपर है, नैस्डैक हमारा दो परसेंट से ऊपर है, एंड अगर हम गिफ्ट निफ्टी की बात करें तो उन्नीस हज़ार छह सौ के ऊपर गिफ्ट निफ्टी है। अब हमारे मार्केट कहाँ पर है, उन्नीस हज़ार चार सौ पचास, यानी कि कल के दिन यानी कि मुहूर्त ट्रेडिंग के दिन हम अच्छा खासा गैप अप होंगे, और गैप अप होंगे तो कल की क्या प्लानिंग रहेगी, परसों की क्या प्लानिंग रहेगी, वो मैं आपको बताने वाला हूं। तो वीडियो पूरा देखिए, समझिए एंड उसके बाद अपना प्लान एग्जीक्यूट करिए, तब जाके आपका पैसा बनेगा, ठीक है। इसके अकॉर्डिंग हमारा मार्केट यहाँ से सौ पॉइंट ऊपर, यानी कि उन्नीस हज़ार चार सौ पच्चीस, उन्नीस हज़ार पाँच सौ, पाँच सौ के ऊपर हम इजीली ओपन हो सकते हैं कल के दिन, यानी कि अपना मुहूर्त ट्रेडिंग के दिन। बट उससे पहले मैं थोड़ा सा यहाँ पर वीकली चार्ट देखेंगे क्योंकि हमारा सैटरडे है तो वीकली एनालिसिस भी बनता है। मुहूर्त ट्रेडिंग में आप ज़्यादा कुछ एक्सपेक्ट मत करना मार्केट से, ये बात बोलूँगा। अगर आप नए हो तो सिर्फ एनालिसिस करना ज़रूरी नहीं है कि आप ऑप्शन बाइंग का ट्रेड लें, ठीक है, इस बात पे ध्यान देना। मार्केट साइडवेज ज़्यादा रहता है, मार्केट एक मूव देगा, कब देगा वो मैं आपको बताऊंगा अभी, ठीक है। तो मार्केट ने अच्छा खासा बाउंस बैक दिखाया। अब मार्केट के लिए इंपॉर्टेंट कौन से लेवल रहने वाले हैं, अगर मैं वीकली की बात करूं तो मार्केट के लिए इंपॉर्टेंट अब जो लेवल आने वाले हैं वो हैं इंपॉर्टेंट लेवल 19,550 के अराउंड, ठीक है। और 19,550 मतलब जहां हमारा मार्केट कल परसों के दिन ओपन हो सकता है। अब मार्केट अगर यहाँ सस्टेन नहीं करता है तो मार्केट के लिए दिक्कत है, अगर सस्टेन करेगा तो बहुत ही शानदार बात है, हमें ऊपर के लेवल्स और अच्छे देखने को मिल जाएंगे। देखिए दो हफ्ते पहले की कैंडल देखो, दो हफ्ते पहले की कैंडल की जो क्लोजिंग है ना वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हमें उसके ऊपर आना पड़ेगा, तब जाके हमारे मार्केट में कुछ अच्छा होगा। सो, अगर आप लोग यहाँ पर नोटिस करेंगे तो हम इसको थोड़ा सा जूम करते हैं और आपको समझाने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो पिछले चार दिन से हमारा मार्केट एक साइडवेज रेंज में है, एक दो तीन चार पाँच दिन से मार्केट फॉल किया। यहाँ पर हमने बहुत ही शानदार पैसा बनाया इस फॉल के अंदर। हमारे मेंबर्स ने एक लाख दो लाख इनसे भी ऊपर मेंबर्स ने प्रॉफिट बनाया था, आप जाके देख सकते हैं। मार्केट में एक मोमेंटम आया अपसाइड का एंड मार्केट यहाँ पर हो गया है साइडवेज, ठीक है। मार्केट ऊपर गया, नीचे आया, ऊपर गया एंड अप साइडवेज है। अब ये जैसे ही इसका ब्रेकआउट करेगा, ठीक है, इस इस ट्रायंगल का ब्रेकआउट, इस रेक्टेंगल सॉरी इस रेक्टेंगल का ब्रेकआउट हमारे लिए काफ़ी अच्छा रहने वाला है, क्योंकि पाँच दिन से हम कंसोलिडेशन फेस में। अब आप खुद सोचो इस पाँच दिन में भी हमने कितना अच्छा पैसा बनवाया है। अब जैसे ही हम इसके ऊपर निकलते हैं तो हमारे जो टारगेट होंगे वो उन्नीस हज़ार सात सौ पचास के टारगेट होने वाले हैं, ठीक है। इस बात पे ध्यान रखिए। थोड़ा सा हमारा दिक्कत ये वाला एरिया और करेगा, यहाँ पर हमको थोड़ा वॉच आउट करना है, जो मैंने बताया आपको five sixty five seventy five का एरिया, ये देख के रखना है क्या मार्केट यहाँ से रिजेक्शन लेके, मान लीजिए मार्केट यहाँ ओपन होता है, मार्केट फिर से नीचे आता है और यहाँ सपोर्ट बना के फिर ऊपर जाता है, एक ये सिनेरियो भी प्ले आउट हो सकता है मार्केट में, तो वो भी आपको देखना है। बट बड़े लेवल्स की बात करें तो ये एक इंपॉर्टेंट लेवल है आपके लिए, और उसके बाद हमारा अल्टीमेटली उन्नीस हज़ार नौ सौ इंपॉर्टेंट लेवल है, और फिर हमारे लिए बीस हज़ार का भी एक राउंड लेवल आता है जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो हम हम अगर कल के दिन गैप अप ओपन होते हैं और सस्टेन करते हैं तो हमारे लिए बहुत ही अच्छी बात होगी। अगर हम सस्टेन करते हैं, अगर हम सस्टेन नहीं करेंगे तो अच्छी बात नहीं होगी, ठीक है। मोस्टली ऐसा देखा गया है कि मार्केट हमारा गैप अप होता है मुहूर्त वाले दिन एंड फिर या तो साइडवेज हो जाएगा या थोड़ा गिर के साइडवेज हो जाएगा। ऐसा नहीं देखा गया कि मार्केट गैप अप हो और ऊपर की तरफ बढ़ता चला जाए। तो उस चीज़ पर आप लोग थोड़ा सा ध्यान देना कि कल किस तरीके का मूवमेंट आता है। मैं बताऊंगा अभी कि क्या कर सकते हैं कल के दिन। तो ये तो हमारा हो गया डेली बेसिस पे कि हाँ भाई मार्केट साइडवेज है एंड जो भी हमारा कल का हाई है या तो उसको निकाल दे हमारा मार्केट या थोड़ा सा और ऊपर चला जाए। अब एक सेकंड में एग्जैक्टली बता देता हूँ कि मार्केट में तेज़ी कहाँ से हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। देखो मार्केट गैप अप होगा तो इनका कोई ज़्यादा रोल नहीं है, पर फिर भी मैं बता रहा हूँ उन्नीस सौ पचास के ऊपर अगर हम सस्टेन करेंगे तो हमारे लिए बहुत ही बढ़िया रहेगा आने वाले दिनों के लिए। अभी देख लेते हैं हम अपने पंद्रह मिनट के चार्ट के ऊपर क्या हो रहा है, तो फिर और बढ़िया रहेगा, क्योंकि हमें ट्रेडिंग तो पंद्रह मिनट और पाँच मिनट पर ही करनी है। तो ये आ गए हम पंद्रह मिनट के चार्ट के ऊपर। अब यहाँ पर देख लेते हैं, ये देखो प्रॉपर साइडवेज देखने को मिल रहा है अब अच्छे से आप लोग को, ठीक है। अब अगर हम ऊपर ओपन होंगे तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा क्या हम वो गैप फिलिंग कर रहे हैं या फिर हम ऊपर ही सस्टेन कर रहे हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको करना क्या है मुहूर्त ट्रेडिंग के दिन। देखो यहाँ पे हमें गिफ्ट निफ्टी के अकॉर्डिंग शो हो रहा है कि हमारा मार्केट गैप अप ओपन होने वाला है। अब गैप अप ओपन होगा तो आपके लिए जो एक ट्रेड ही लेना, एक से ज़्यादा ट्रेड मत लेना, चाहे लॉस हो चाहे प्रॉफिट हो, एक ट्रेड पे क्लोज कर देना। आप दोबारा घुसोगे दोबारा निकलोगे तो आपका एस एल हंट हो सकता है, इस बात पे ध्यान देना, ठीक है। तो आपका स्ट्रेटजी क्या होना चाहिए, first five minute candle and first ten minute candle. देखो मार्केट सिर्फ वन आवर के लिए ओपन है, ज़्यादा घंटे के लिए ओपन नहीं हो रहा है, इस बात पे ध्यान दो, ठीक है। तो पहली पाँच मिनट की कैंडल कैसी बन रही है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर ये कैंडल रेड है, ठीक है, यानी कि मार्केट ऊपर ओपन हो और उसके बाद नीचे आए, तो इसका लो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है आपके लिए। अगर ये ब्रेकडाउन किया तब आपका ट्रेड बनेगा एंड पैसा बनते ही निकल जाना। स्टॉप लॉस छोटा ही होना चाहिए, बड़ा स्टॉप लॉस मत ले लेना वरना आप फंसे रह जाओगे, ठीक है। मार्केट बाई चांस, देखो बाई चांस अगर ग्रीन कैंडल बनाता है तो भी आपके लिए हाई और लो ही बहुत ज़्यादा मैटर करने वाले हैं कल के दिन, क्योंकि मार्केट कहीं तो मोमेंटम कर सकता है, ठीक है, इस बात पे ध्यान दो। तो पहले पाँच मिनट या पहले दस मिनट, ठीक है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। जो भी एरिया बने, मान लीजिए ये एक कैंडल है, इस कैंडल का हाई और लो इस तरीके से मार्क करके जब भी इसका ब्रेकआउट आएगा, और ब्रेकआउट होना किस पे चाहिए, ब्रेकआउट होना चाहिए आपके निफ्टी के चार्ट पर भी एंड आपके प्रीमियम के चार्ट पर भी, दोनों इंपॉर्टेंट है। अगर प्रीमियम के चार्ट पर ब्रेकआउट नहीं है मतलब आप कहीं ना कहीं ट्रैप हो सकते हैं, तो वो नहीं होना चाहिए, ठीक है। आपका ये भी ब्रेकआउट करे, आपका प्रीमियम भी ब्रेकआउट करे, जिस भी डायरेक्शन में, तो आप प्लान कर लेना, आपका पैसा छोटा मोटा बन जाएगा। और अगर पैसा बने तो मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताना कि आपका पैसा बना है, ठीक है। तो फिलहाल के लिए ये स्ट्रेटजी हमारे कल के लिए। मैंने आपको ओवरऑल कल की वीडियो में आपको बताया था कि हमारा प्लानिंग आगे का कैसा रहने वाला है, कौन से लेवल इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो हमारा कल की एक कैंडल बन जाने दो एक घंटे की, उसके बाद कल के दिन हम प्लान करेंगे कि मंडे को क्या प्लानिंग कर सकते हैं एंड नेक्स्ट वीक हमें क्या लेवल्स देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि कल का कैंडल भी कहीं ना कहीं थोड़ा सा इंपॉर्टेंट तो रहेगा। क्या मार्केट गैप अप होकर पूरा यहाँ नीचे आ जाता है, क्या मार्केट ओपन होकर यहीं सस्टेन कर जाता है, तो वो देखना पड़ेगा। उसके बाद ही हम मंडे का प्लान कर सकते हैं, अभी नहीं कर सकते, थोड़ा सा इंतज़ार कर लो, ठीक है। तो ये प्लानिंग है हमारा निफ्टी में, तो उसके अकॉर्डिंग ही आप भी प्लान करना। और वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, टेलीग्राम को ज्वाइन करो, कमेंट सेक्शन में कुछ पूछना है तो पूछो, टेलीग्राम की लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। एंड जो मैंने बताया है उसको फॉलो कर लेना, पैसा बन जाएगा। अदरवाइज़ आप लोग टेलीग्राम पर आ जाना, तो अगर पॉसिबल होगा मैं उधर भी कल आपको एक ट्रेड प्रोवाइड करने की कोशिश करूंगा, क्योंकि एक घंटे का टाइम है तो अपने मेंबर्स को भी ट्रेड देना होता है, इसलिए लेट्स सी जैसा होगा मैं आपको उधर बता दूंगा। बस जल्दी से आप ज्वाइन कर लो, मार्केट का मोमेंटम सॉलिड है, पॉजिटिव है, तो हम भी पॉजिटिव रहने वाले हैं। Thank you so much.